Hello everyone, I hope everyone is doing well. आज हम कुछ सॉइल साइंस के सॉइल साइंस के इम्पोर्टेंट पॉइंट देखने वाले हैं। उसमें से फर्स्ट है कि element is core part of the earth, मतलब कौन सा एलिमेंट है जो अर्थ के कोर पार्ट में प्रेजेंट रहता है। जैसे अर्थ के तीन पार्ट होते हैं, जो ये ऊपर का जो होते हैं हम इसको क्रस्ट बोलते हैं, क्रस्ट, और जो बीच का होता है इसको हम मेंटल बोलते हैं, M A N T L E, और इसके बाद ये जो बीच का होता है ये जब लास्ट ये उसको बोलते हैं कोर पार्ट, ठीक है। तो इसमें कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट रहते हैं तो आपको रख, याद रखना है कि फेनी, फेनी जैसे कि हम फेनुग्रीक पता है हमको, फेनुग्रीक मतलब मेथी होती है, ठीक है, ग्रीन मेथी होती है, तो हमको उसमें से ये फेनी याद रखना है, फेनी, फेरस और निकेल, फेरस और निकेल, जैसे कि कोर पार्ट में क्या फेनी रहती है, फेनी रहती है, फेनुग्रीक से फेनी याद रखेंगे, फेरस और nickel element present in core part of the earth. और उसके बाद देखेंगे कि कौन से PH लेवल पे कौन से कौन से जो है हमारे न्यू जो न्यूट्रिएंट है वो प्रेजेंट रहते हैं, जैसे मैक्रो मैक्रो भी है और माइक्रो भी है, ठीक है, सेकेंडरी और ये सेकेंडरी तो नहीं है इसमें, बस ये प्राइमरी है दो और ये है मैक्रो न्यूट्रिएंट है, ठीक है। तो मैक्सिमम PH पे कौन से ज़्यादा अवेलेबल रहते हैं, ठीक है। अभी कैसे याद रखना है कि अपन नॉर्मली जो मैक्रो न्यूट्रिएंट है हमारे प्राइमरी मैक्रो न्यूट्रिएंट है वो एन पी के रहते हैं, ठीक है। हमें ये फट से ऐसे सीक्वेंस याद आता है कि एन पी के, ठीक है, एन पी के याद आता है, तो पहले लिख लेना ऐसे एन पी के लिख लेना, फिर एन पी के लिख लिया तो थोड़ी देर के लिए एन पी के रहने दो, एन पी के, ठीक है। फिर लिखो कि एसिडिक वाला, जैसे अंडर 5.5 ज़्यादा एसिडिक होता है तो ये हमको नॉर्मली पता है, और हमको न्यूट्रल भी पता है 6.5 टू 7.5 वाला न्यूट्रल है। फिर उसके बाद seven point seven point zero मतलब सात जो है ये न्यूट्रल रहता है, सात से साढ़े आठ तक ये, ठीक है, ये लिख लिया, ऐसे लिख लिया, ठीक है, ऐसे लिख लिया। फिर एन पी के भी लिख लिया, तो ये N N P K, P K तो बराबर है, ये पी के तो बराबर है, बट एन एन पी एन की जगह हमको लिखना है, ये एन तो रखना है, जेड एन जिंक और फेरस ये दोनों लिखने हैं, मतलब जिंक और फेरस की maximum availability under five point five point five P H पे रहती है, ठीक है। और फॉस्फोरस की अवेलेबिलिटी न्यूट्रल न्यूट्रल जब रहता है तब रहती है फॉस्फोरस की मैक्सिमम अवेलेबिलिटी, और पोटेशियम की maximum availability greater than neutral, neutral से ज़्यादा, थोड़ी न्यूट्रल से ज़्यादा seven point zero to eight point five तक में ज़्यादा मैक्सिमम अवेलेबिलिटी रहती है पोटेशियम की। I hope आपको ये बहुत आ, आ, ये वाली जो वीडियो है छोटी सी शॉर्ट सी और बहुत इंफॉर्मेटिव होगी आपके लिए। I hope आपको अच्छी लगी होंगी और आगे भी मैं ऐसे शॉर्ट्स पॉइंट डालते रहूँगी। Thank you so much.